Friends, good morning and welcome to YouTube channel EDUCATION NIKETAN. BPSC ने वैसे अभ्यर्थियों को राहत प्रदान किया है जो कि सड़सठवीं बीपीएससी प्रीलिम्स के समय उन्होंने जो optional का चयन किया था, छियासठवीं बीपीएससी के रिजल्ट को देखते हुए, विभिन्न जो विषयों का प्रदर्शन है उसे देखते हुए या किसी अन्य कारण से उसमें परिवर्तन करना चाह रहे थे, अब वो परिवर्तन कर सकते हैं। कल बीपीएससी के अध्यक्ष की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें बहुत सारी चीज़ें क्लियर की गई हैं। उसमें अब ये भी बात सामने आई है कि पीटी परीक्षा के बाद मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन करते समय optional जो Paper होता है उसमें बदलाव अब अभ्यर्थी कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि optional Paper में बदलाव का मौका अब मिलेगा। प्रारंभिक परीक्षा के बाद छात्रों को optional Paper में बदलाव का मौका मिलेगा। अब तक ऐसा नहीं होता था। इस चीज़ को लेकर छात्र काफ़ी परेशान थे। बहुत सारे छात्र के मैसेज आते थे कि क्या सर मुख्य परीक्षा के समय optional Paper बदलना संभव है। एक दो बार पिछले बीपीएससी ने मौका दिया था, लेकिन इस पर कोई क्लियरिटी नहीं थी। इस बार क्लियरिटी आ गई है कि अब प्रीलिम्स के बाद भी जब आप मुख्य परीक्षा का फॉर्म भरेंगे उस समय भी आपके पास एक ऑप्शन, ऑप्शन होगा कि आप जो अपना वैकल्पिक विषय है उसमें परिवर्तन कर सकते हैं। लेकिन ये ऑप्शन मिलने के बाद आप कोई भी जल्दीबाजी में कदम नहीं उठाएंगे, आराम से एनालिसिस कर लेंगे जो आपका वर्तमान में भी समय है, सब्जेक्ट है और जिस सब्जेक्ट को आप लेना चाह रहे हैं। ऐसा ना हो कि आपको लेने की देनी पड़ जाए, जो optional है वो उसको आप जल्दीबाजी में चेंज कर लें और जो अगला optional आप चूज करें उसकी आपकी तैयारी ही ना हो। तो कोई भी optional स्कोरिंग हो या उसका सिलेबस छोटा हो, उसमें आप अंक तभी अच्छे ला सकते हैं जब उस Paper की तैयारी आपकी अच्छी हो। तो optional Paper चेंज करने में आप सावधानी बरतेंगे। हमने कुछ optional Paper के परफॉर्मेंस की वीडियो अपलोड की है। आज एक वीडियो अपलोड करूंगा जिसमें लगभग 100 के करीब मार्कशीट वैसे optional की जिसकी हमने सेपरेट वीडियो नहीं अपलोड की है, उस वीडियो में उन मार्कशीट को हम आपके साथ साझा करेंगे। तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं। आप हमें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर चाहें तो, क्योंकि हम इस तरीके से बीपीएससी से संबंधित कोई भी अपडेट होता है, परीक्षा सामग्री और अन्य इन्फॉर्मेशन भी आपके साथ साझा करते रहे हैं। धन्यवाद।